कोई माई का लाल नहीं था जो shahabuddin को राजद से अलग कर दे। जब ये बात bihar विधानसभा के स्पीकर awadh bihari chaudhary कह रहे थे, उनकी आवाज में पीड़ा थी। awadh bihari chaudhary की यह पीड़ा ऐसे समय में आई जब siwan में shahabuddin समर्थकों में भारी नाराजगी है और वह आगामी चुनाव में राजद को सबक सिखाने की बात कह रहे हैं। यह सच है कि राजद की ओर से siwan में shahabuddin परिवार को मनाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इस प्रक्रिया के लिए तेजस्वी यादव ने संभवतः awadh bihari chaudhary को दूत चुना है। यह भी सच है कि अगर shahabuddin परिवार को कोई दावे और हक के साथ मना सकता है तो वो अवध बिहारी ही हैं, वरना अगर shahabuddin समर्थक राजद को सबक सिखाने की बात करेंगे तो इसका सबसे बड़ा नुकसान siwan सदर के राजद विधायक awadh bihari chaudhary को ही होगा। यही वजह है कि awadh bihari chaudhary अब shahabuddin के साथ अपने और लालू परिवार के साथ पुराने संबंधों पर भी जोर दे रहे हैं। awadh bihari chaudhary ने कहा कि shahabuddin, राजद और लालू प्रसाद यादव जी के बीच संबंध मजबूत थे। तीनों का एक दूसरे के बिना कल्पना हो ही नहीं सकती थी। awadh bihari chaudhary ने shahabuddin के पहले चुनाव का जिक्र करते हुए बताया कि जब मेरा भाई यानी shahabuddin पहली बार विधानसभा जीरादेई से लड़ रहे थे तो उस समय मैंने उस विधानसभा मतगणना की रिकाउंटिंग कराई, नहीं तो वहां पर कुछ लोग तो त्रिभुवन सिंह को गलत तरीके से विजयी घोषित कर दिए थे। त्रिभुवन सिंह भी विजय श्री का तिलक लगाकर झूम रहे थे, लेकिन रिकाउंटिंग ने त्रिभुवन सिंह के इरादों पर पानी फेर दिया। अवध बिहारी आगे कहते हैं कि shahabuddin जैसे मेरे भाई अगर जिंदा रहते तो किसी को राजद और लालू यादव के खिलाफ एक शब्द बोलने नहीं देते। यकीनन जो लोग राजद और लालू जी के खिलाफ बोल रहे हैं उनको सुनकर shahabuddin के आत्मा को ठेस ही पहुंचती होगी। awadh bihari chaudhary ने लालू परिवार और shahabuddin के रिश्ते पर जो बातें कही हैं वो सौ प्रतिशत सच है। यही वजह है कि एक नाराजगी पर shahabuddin को मनाने लालू यादव siwan आ जाते थे। समय बदला और लालू यादव भी जेल या बीमारी से जूझने लगे। वहीं पार्टी की कमान तेजस्वी यादव के हाथ में आ गई। वह अपनी छवि को साफ सुथरा दिखाने के लिए shahabuddin नाम से कतराते दिखने लगे। इस वजह से shahabuddin समर्थकों में नाराजगी है और वह दावा कर रहे हैं कि परिवार को इग्नोर करने की कीमत चुकानी पड़ेगी। समर्थक कह रहे हैं कि जब कभी भी राष्ट्रीय स्तर पर राजद की मीटिंग होती है तो shahabuddin का फोटो तक नहीं रहता है। जब shahabuddin राजद के संस्थापक सदस्य थे तो पोस्टर से shahabuddin गायब क्यों हैं?
मुख्य पार्टी कार्यालय से भी shahabuddin की फोटो और यादें गायब हैं। समर्थकों का दावा है कि shahabuddin जब तक जिंदा थे तब तक तो पार्टी में हर जगह दिखते थे, लेकिन जन्नत जाने के बाद उन्हीं की अपनी पार्टी ने रुसवा कर दिया। यह तो सच है कि राजद और लालू पर shahabuddin का अटूट विश्वास था, तभी तो राजद की सरकार में ही shahabuddin पर कानूनी शिकंजा कसा गया, तब भी वफादार राजद के बने रहे। राजद सरकार के समय में डी जी पी ओझा ने shahabuddin पर देशद्रोह का आरोप लगाया। राजद की सरकार में ही उनके गांव प्रतापपुर को पुलिस ने घेर कर छापामारी की, जिसमें लोगों की जान भी गई। हालांकि shahabuddin वहां से निकलने में सफल रहे। राजद की सरकार के समय ही siwan के तत्कालीन डी एम सी के अनिल और एस पी रत्न संजय की जोड़ी ने चुन चुनकर shahabuddin के शागिर्द और उनसे सहानुभूति रखने वालों के खिलाफ कार्रवाई भी की। इन तमाम परिस्थितियों में भी shahabuddin ने राजद का साथ नहीं छोड़ा।